तो हेलो बच्छों कैसे हो आप लोग गुड इवनिंग गुड इवनिग एवरिवान चलो कहानियों को शुरू करते हैं और स्टाड़ी इस फॉर इन्हांस्मेंट इन फूर्ड रिसोर्सेज जो हमारा चाप्टर है इस चाप्टर को पूरा आज कंप्लीट भी कर देते हैं तो और चाप्टर बहुत इजी है बहुत आसान है बहुत सिस्टेमाटिक है शायद मैं लाइव भी आ गया हूँ तो एक बार मैं देख लेता हूँ कि मेरी वोइस ठीक आ रही है या नहीं and then we'll start है ना ओके चालो वोइस ठीक है गुड इवनिंग और नमस्ते एवरिवन गूड और वन सेक वन सेक मैं इसको भेज भी देता हूँ सारे बच्चों को ताकि बच्चे जल्दी से लाइव आ जाए बच्चे बहुत आलसी हो जतते हैं है ना बहुत आलसी one यहाँ पे एक भेजना है ओके ठीक है done चीजों को start करेंगे पढ़ाई ठीक चल रही है तुम लोगों की पढ़ाई यहाँ ठीक चल रही है तो topic बहुत important है और बहुत interesting topic है आज का और last lecture है आज तो आज हम इसको complete खतम करने वाले हैं systematic करने वाले हैं और जो बच्चे मुझे जानते हैं उनके लिए भी और जो नहीं जानते हैं उनके लिए भी माईने में जमराक्तिवारी आपको अनकाडमी के plus platform पर biology पढ़ाता हूं सबसे important चीज़ यह कि यह सब चीज़े तुम्हें पता ही है इसमें कुछ बहुत बताने की जरूवत frankly नहीं है जो बताने की को follow करोगे जो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ तो follow my academy profile that is AT sir, AT sir, Anurag Tiwari sir, AT sir के नाम sir, short में तुम लोग मुझे देख सकते हो, follow कर सकते हो, चीज़ों को systematic समझ सकते हो, और साथ-साथ में मेरी telegram ID भी है, यहाँ पर मैं तुम लोगों को, जैसे भी कोई update होती है, कोई notification होत होता है, मैं तुमको update के form में यहाँ पर बता दिया करता हूँ daily basis, right, first thing, तो unacademy AT sir के नाम पर इस telegram को follow कर लो, यह भी एक तुम्हें काम करना है, साथ-साथ में कुछ नए batches शुरू हुए हैं, जैसा कि मैंने तुमको हमेशा promise किया, कि अब से जितने भी batches नए शुरू हो सब plus तो join करें, बट batch कौन सा join करें, suppose कोई बच्चा चाहता है कि उनसे पड़े, तो क्या अफ सिर्फ bio से उसका selection होगा, नहीं होगा, तो वहाँ पर उसको एक physics और chemistry के भी अच्छे teachers चाहिए, तो यहाँ पर तुम्हारे पास कुछ नया batch start हो रहा है, जैसे 21st of January से एक batch start हो नाम है उसका उड़ान, batch का नाम क्या बच्चे? उड़ान batch, तो इस उड़ान batch से possibilities तुम्हारे पास यहाँ पर सामने खुल कर आ रही है, है ना, अनकैडमी के जो top 10 educators में आते हैं, वो आपको chemistry, physics और biology पढ़ा रहे है, possibilities एक ही है, साथ साथ में as pair batch, यह especially 2022 वाले बच्चों के हो रहा है, यह 11th moving to 12th वालों के लिए, 23 January से start हो रहा है, उन बच्चों के लिए जो NEET 2022 में देना चाहिए, ठीक है, पुरा एकदम course complete कराया जाएगा, syllabus हो जाएगा तुम्हारा, साथ साथ में बहुत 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 important, यहाँ पर कुछ बहतरीन, जानदार teacher हैं तुम के लिए, है न, आप लोग देख पा रहे हैं, यह teachers आप सब को, है न, आप देख रहे हैं, इनकी qualifications भी देखना चाहो, 18 year से कोई पढ़ा रहा है, है न, कोई 17 year से पढ़ा रहा है, कोई 15 year से पढ़ा रहा है, possibilities को 17 है न, 7 year, 8 year, 13 year, वह दो more than 7 year से कोई teacher पढ़ाए आपको, possibilities ऐ ऐसी ही बन जाएंगे, possibilities ऐसी ही बन जाएंगे आपके, इतने बैतरीन teachers का group, जो आपको 25 जनवरी से लेका, 21 के लिए पूरी preparation कराएगा, पूरी की पूरी preparation कराएगा, तो आज के आज जोईन करें, reason क्या, reason क्यों जोईन करें, तुम्हें एक system की जरुवत है, और वो system यह experience teacher देंगे, एलन के teachers हैं और, एक्स एलन, बाते समझ पारें, एक्स एलन, SSR, sir के नाम से लोग जानते हैं इनको, यहां पर, चंदर मौली sir को कौन नहीं जानता, तो यह सब जो कोटा, डेली हैं, जो बड़े educators हैं, आज अकाडवी के साथ में जुड़े हुए हैं, और इनके सा grandmasters, तो possibilities आपको यहां पर समझनी हैं, और free test के लिए तुम्हारे पास, यह code यूज करना, 80 sir और unacademy combat के test तुम्हारे लिए, पूरी तरह से free हैं, तो free test को join करने के लिए, unacademy combat भी तुम जा सकते हो, join कर सकते हो, अपनी practice के लिए, हाला कि यह बहुत ही synchronized है, systematic है, तो जो plus पर course चलेगा वहीं पर, अच्छा, इसमें topics क्या-क्या हैं, यह भी मैं लेकर आया हूँ, और आपको क्या-क्या मिलने वाला है, वो भी इसमें है, तो वो सारी चीज़े, topic देख रो, यह important है, topic important है, मैंने especially highlight किया है biology और इसके लिए, to neural control, body fluid, और locomotion, botany में anatomy, 12th में molecular basis, neural control, evolution, evolution और human disease, 13th में neural control, evolution, human health disease, anatomy और molecular, तो यह आपको schedule याद रखना है, chemistry, physics आपके सामने है, screenshot ले लेना, या फिर आपको already उस पर, app पर यह चीज़े दिखी जाती है, ठीक है ना, और questions थोड़े से ही है, थोड़े से questions है, 75 questions, 75 minutes, sorry, 28 questions, और 11, 12, और सब के लिए separate, यह आपको already अब पता है, कि Unacademy Combat में, तुमको free test series है Unacademy के तरफ से 11th वालों के लिए, 12th वालों के लिए, और बचे dropper हैं, 13th वाले हम बोलते हैं, ठीक है, तो चलो system शुरू करेंगे, कैसे जुड़े हैं, तो बोलेंगे कि सबसे पहले telegram पर जाते हैं, जो play store है, उस पर जाते हैं, play store पर इंस्टॉल करना है तुरंट, अपना जो basic information है, वो fill करने के बाद, neat UG select करना है, 4th step में plus पर जाएंगे, 5th step में आपको get subscription पर जाना है, और तुमारे पास ये 6 months का subscription जो बचे अभी लेना चाहते हैं, इस luxury batch में जाना चाहते हैं, बहुत अच्छे teachers हैं, बहुत अच्छे teachers है एक systematic पढ़ाई हो जाएगी, तो 6 months का subscription ले सकते हो, 28,000 है, और payment से पहले बस एक काम करना, एक interesting चीज़ बता रहा हूँ, यह वाला code डाल देना, ATSIR, ATSIR, यह code डाल देना, ठीक है, इस code को जैसे ही डालोगे, तुमारी fees, बच्छों, reduce होकर 25,000 हो जाएगी, बदब 10% off हो गय मेरी guidance तुमको मिल जाएगी, मेरा system मिल जाएगा, और possibilities suddenly different हो जाएगी तुम्हारे पढ़ने के लिए, इसमें तुम Physics, Chemistry, Biology के इंडिया के top 50 educators के साथ में पढ़ सकते हो, यह एक बहुत ही अच्छी चीज रहेगी, साथ-साथ में जो बच्छे iconic subscription लेना शाब, टीचर जो regular तु तुमको पहले ही, हर मन्त के starting में तुमको पूरे मन्त का schedule मिल जाएगा और पूरे 5 महीने का भी schedule मिल जाएगा, लेकिन वो monthly basis पर आपको मिलता है, एक मन्त पहले, क्योंकि हमें नहीं पता ना कि 6 महीने बाद कोई teacher अभी बिमार हो गया, तो हमारे पास इतने teachers हैं को उसका substitute ह हम लोग fit करते हैं, बट हर teacher यहाँ पर available है, बहुत से teachers हैं, तो suppose तुमने एक batch join कर लिया, उस batch में क्या हुआ, एक महीने पहले का slivers दे दिया गया, पूरा पढ़ाया गया, फिर जैसे ही खतम होने वाला हुआ, तो हर तीन lecture के बार doubt भी ले सकते हो, वो month पूरा पढ़ाया ग पूछ सकते हो, दूसरा फाइदा, हर तीन lecture के बाद एक अलग से, अलग से proper आपका doubt session हो रहा है, तो वो भी आपको मिल गया, live testing हो रही है तुमारी, एक होता है polling, polling is different thing, testing, live test अलग होता है, countdown चल रहा है तीन घंटे का, और तुम वहाँ पर test दे रहो, तो यह एक और फाइद बन जाती हैं, और सबसे अची चीज, live और recorded lecture दोनों ही देख सकते हो, कभी किसे दिन तुम से ही lecture छूट गया, net नहीं रहा, या कोई भी तुमारी problem रही, तो तुम उसका recorded भी देख सकते हो, इसका दूसरा फाइदा, उससे तुमार को कभी भी revision करता हूँ, आज से तीन महीन subscription में, तुमको एक अलग से personal coach दे देते हैं, जो coach तुमारे को पूरी तरह guide करता है, fees मैंने बता ही दी, 6 month की plus subscription की 25,000 है, मेरा code 80 sir use करके, और iconic subscription की जो fees है, वो है 34,000, तो फर्क जो है वो आपके इस personal coach का है, ये personal coach कोई normal person नहीं है, ये वही आपको मिलेगा, जो खुद किसी न किसी बड़े exam को qualify करके, जिन्होंने MBBS का, MBBS की पूरी पढ़ाई कर ली, और वो अपने time के topper थे, ऐसे लोगों को ही हम hire करते हैं in academy पर, जैसे मेरे कुछ student है, उनको जो coach मिला है, वो खुद मौलाना आजाद से pass out है, और एक मौलाना आजाद से pass out person अगर किसी को guide करेगा, क इस तरह से पढ़ो, ये time table होना चाहिए, चाहिए ये test analysis होनी चाहिए, ये तुम्हारे लिए study planning होनी चाहिए, ये सब कुछ system तुमको कैसे मिलेगा, iconic subscription में, ये possibilities तुमको कैसे मिलेगी, iconic subscription में, ऐसे ही समझ में आए तो बस लगकर पढ़ाई करो, possibilities तुम्हारे सामने, batches बता दिए, अब ये तुम्हारे उपर है, कि तुम कैसे system, क्योंकि होता क्या है, कि हम पढ़तो रहे हैं, समझ में भी आ रहा है, लेकिन doubt नहीं हो पा रहे है, testing नहीं हो पा रही है, क्योंकि syllabus तो हम YouTube पर भी कराएंगे सारा, but plus पर आपको वो personalized possibilities बन जाती है, एक होता है भीड और रहे होती है, चैट, इसका बहुत फर्क पढ़ता है, है ना, बचों, तो खूब मेनद से पढ़ो, ultimate target यही होना चाहिए, तुम्हारा कि selection लेना है, चाहे ऐसे चाहे वैसे दोनों ही जगा तुम्हारे लिए option में, अनकैडमी हमेशा तुम्हारे साथ में है, ठीक है ना, चलो चीजों को समझेंगे यहाँ पर, जो जो possibilities हैं, और क्या-क्या possibilities हैं आपर तुम्हारे पास चीज़े दिख रही हैं, बहुत ही बहुत systematic form में, धंक से समझना, इस बात को समझना, plant में naturally कौन-कौन से, क्या बोलेंगा इसको, naturally plant में कौन-कौन से, morphological changes होते हैं, morphological जो दिखते ह या उसके अंदर ऐसी क्या चीज़े release होती हैं, secret होती हैं, जिसको हम biochemical या physiological characteristics बोलते हैं, यह हमें specially याद रखना है, जैसे सबसे पहली चीज़ क्या होती है, hairy leaf, अब hairy leaf में आपको चीज़ याद रखनी है क्या, क्यों jacids है, उससे resistant है आपका cotton, क्या बोला? cotton is resistance, resistance to jacids, cotton is resistant to jacids, first thing, दूसरी चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है, जो wheat है, उसमें बचों इस चीज़ को समझेंगे, cereal leaf beetles होते हैं, cereal के leaf में, जो cereals होते हैं, उनके leaf beetle, तो उनका नाम यह है, cereal leaf beetle, वो wheat में, उनसे भी बचाता है, cereals, leaf beetles, बातों को समझना, तो आपका जो cotton है, और आपकी जो wheat है, इन दोनों के ही अंदर hairy leaf होती है, क्या word यूज़ किया बच्छों, hairy leaf होती हैं, और वो किससे किससे बचाती है, jacid से बचाएंगी, और cereal leaf beetle से बचाएंगी, पहला यह natural modification है, ताकि वो किसी भी insect pest से बच पाएं, क्या मेरी बाते इतनी समझ में आ रही हैं, है ना, क्या मेरी बाते इतनी समझ में आ रही हैं, दूसरी बात, यहाँ पर दे रखा solid stem in wheat, wheat की जो stem होती है, वो क्या है, solid है, अब उस solid stem की वज़ए से क्या होगा, जो non, यह जो stem soft lie है, उनसे बचाते उसको, तो वो perforation नहीं कर पाते, उनके अंदर छेद नहीं कर पाते, तो prevent stem perforation, यह solid जो stem है, दे prevent stem perforation from soft lie, क्या मेरी बात समझ पाते हैं, क्या मेरी बाते समझ पाते हैं, stem soft lie, एक word यह भी याद रखेंगे, दूसरी बात यह भी याद रखेंगे, conceptual है और यह important भी है, कुछ-कुछ ऐसी भी plant होते हैं, जिनके अंदर changes होते हैं, उनके leaf बहुत smooth होती हैं, और nectar less होते हैं, nectar less होते हैं, cotton varieties वे, वो कैसे बचाते हैं, अगर वो smooth leaf हैं, और nectar less हैं, तो उसमें cotton bulwom आएगा ही नहीं, attract ही नहीं होता है, तो this type of modification is meant for, prevent the attraction of bulwom, है नहीं, prevent bulwom attraction, क्या मेरी बात समझ पा रहा है, क्या मेरी बाते समझ पा रहा है, clear है, this prevent bulwom attraction, very simple और बहुत important, बहुत easy है, simple सा है, आसान भी है, ये भी कहानिया clear हो, high aspartic acid, कुछ-कुछ ऐसे होते हैं, है ना, और ये especially maize की बात हो रही है, high aspartic acid, है ना, इससे क्या होगा कि जो maize का stem borer है, उनसे बचाते हैं, अगर उसके अंदर किसका content ज्यादा है, aspartic acid ज्यादा, nitrogen content है, कम है ना, और sugar content low है, कम है, maize में, तो ये stem borer से बचाते हैं, बच्चे, क्या बोला, maize stem borer से बचाते हैं, तो prevent this type of modification, prevent from stem borers, ठीक है, prevent from what, stem borers, very, very, very important, concept को समझ पा रहे हो, यहाँ पर, कोई confusion किसी बच्चे को है, या अभी तक नहीं है, सीधी सी बात पूछ रहा हूँ, अच्छा, ठीक है, थोड़ा और समझते हैं, थोड़ा सा और समझते हैं, अगर यहाँ तक की बाते हैं, तुमको बिलकुल clearly यहाँ पर fit हो गई हैं, यह जो सारी plant की varieties बना रहे हैं, यह सब कुछ naturally plant को मिलती हैं, हमने कुछ नहीं किया, कि हमने कोई उसके अंदर gene डाल दी, कुछ कर दिया, तो simple method है, अब इस बात को समझना, कुछ varieties के examples में दे रहा हूँ, बट फिलाल breeding method, यह एक point से छोटा सा note कर लेंगे, जरूर से जरूर, breeding method for insect pest resistant involved, same step, insect pest resistant के लिए भी यही same, source of resistant gene are cultivated, germ plasm collection of the crop and finally wild variety, उसी method से आप दूसरे भी बना सकते हो, कहने का बस यही simple सा method है, यह एक कहानी है, main चीज आपको यह चार points याद रखने, hair relief, solid stem, smooth leaf, है ना nectar less, और high spartic low sugar content यहा फिर, nitrogen content, in modification, plant अपने अंदर कुछ modifications करता है, और इस modifications से plant को फाइदा क्या होता है, कि plant अपने आपको छोटे छोटे कई insect से बचा पाता है, अब दूसरी बात समझे, हमको से समझना है कि कुछ crop की varieties हैं, जिनके अंदर थोड़ी से हमने modification की, जिसकी विज़े से they become resistant to pest, तो वो कौन कौन सी varieties हैं, बचे, तो यहाँ पर मैंने कुछ tabler form में डाल दिया, brassica की variety है, जिसको हम mustard बोलते है, flat bean की variety है, और भिंडी की variety तो एक वो अलग था, परभानी क्रांती, mutational breeding का example, तो brassica की variety आप chat box में बताएं मुझे, कि क्या है, बच्चों, जल्दी से बताएं, brassica की variety क्या है जल्दी से बताओ, बच्चों, brassica की variety कौन कौन सी है, है न, तो यहाँ पर नाम आपको याद रखना है, पूसा गौरो, क्या word यूज किया, क्या नाम है, पूसा गौरो, अच्छा, इसके खास बात क्या है, किस से बचाता है ये, तो aphid से बचाता है, किस से, aphid से बचाता है, ठीक है, इतनी कहानिया, flat beans, जल्दी से बोलो, यहाँ पर भी, पूसा, sem1 और sem2, और साथ में, जो आपके NCRT में especially है, पूसा, sem2 और sem3, ये है न, पूसा, ये जो दो modification है किस से बचाते हैं, ये बचाते हैं आपको jacid से, aphid से और fruit borers से, है न, jacid से, aphid से और fruit borers मेरी बात समझ पा रहे हैं, prevent करते हैं किस से, fruit borers से, ये बाते हैं आपको समझ में आ गए, आज़ा तीसरी बात करते हैं, okra, या फिर भिंडी की बात कर रहे हैं, तो पूसा, सवानी और पूसा, A4, ये दो नाम याद रखना हैं आपको, पूसा, सवानी, ये varieties हैं, जो कि किसी particular insect pest के resistant हैं, ठीक है, पूसा, A4, क्या वर्ड यूस किया, पूसा, A4, shoot and fruit borers से ये बचाते हैं, fruit, and shoot borers, इनसे ये बचाते हैं बच्चों, concept को आपको याद रखना पड़ेगा, चीजों को simple language में screenshot लेना चाहो, तो तुमें screenshot भी ले सकते हो, बाकी तुम्हारे उपर हैं, conceptually इसको कितने बहतर तरीके से तुम समझना चाहते हो, conceptually इसको कितने बहतर तरीके से, क्या मेरी बाते समझ पा रहे हो, चलो बहुत अच्छा, done हो गया, अगली बात जो हमें समझने हैं यहाँ पर, plant breeding, food improvement के लिए हम इसको कैसे use कर सकते हैं, improved food, food उसके लिए, है न, यहाँ पर कुछ छोड़ी छोड़ी बाते हैं जो आपको याद रखना है, एक data छोटा सा बता रहा हूँ, around 840 million people है न, है न, do not get, educate food supply, concept को समझो, educate food supply, मिल ही नहीं पाती है, है न, मिल ही नहीं पाती, छोड़ी छोड़ी बाते हैं आपको यहाँ पर याद रखना है, one sec, one sec बचे, एक मिनिट रखना, इसमें कुछ हिल रहा है, एक second बचे, यह आज, एक second देना बचो, अच्छा, इन datas को आपको प्रॉपर याद भी रखना है, न, इन datas को आपको प्रॉपर याद रखना है, तो possibilities आपकी automatically बनती हैं, बस मुझे एक second देना, लाद कर्दों कौरेब laugh. झेँ वाद को आतना, आत बसा बसाना है, कर्दों को आपके रखना है, इन हो आपको आतना है, अच्छा, इन gdzie प्रॉपर याद रहादUST है, यह रहा हैं? झाल झाल हाँ जी बच्छों चालो बस एक मुझे छोटी सी वो थी इसलिए मैं देख रहा था चालो चीजों को आगे बढ़ाते हैं यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको मैं स्पेशली बताना चाहता हूँ और यह इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है न एराउंड कितने 840 मिलियन पीपल हर साल हर साल उनको एडिकेट फूड ही नहीं मिल पा रहा जिसमें से तीन बिलियन सफ्रिंग फ्रॉम माइक्रो नूट्रियंट जो माल नूट्रिशन है न कितने एराउंड बीतन हैं एराउंड फ्री बिलियन बात समझ पा रहे हैं और फ्रीपिल नको ईनको किसी नकिसी छोटे मूटे माल नूट्रिशन से कमी है माल नूट्रिशन का मतलब होता है कि आपको खाना तो मिल रहा है तो पेट तो भरा हुए but the thing is problem क्या है वहाँ पर कि कहीं न कहीं से आपको कोई nutrition नहीं मिल रहा है 3 billion people are suffering from क्या बोलेंगे malnutrition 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 क्या मेरी बात समझ पार suffering from what malnutrition यह important है फेट भरा लेकर nutrition नहीं है किसी ना किसी चीज़ की कमी हो गई अब उसकी प्रोजा से problem क्या आएगी problem यह आएगी कि person के अंदर जो nutrient जो हर काम हर एक nutrition का अपना काम होता है वो काम होगा नहीं तो इसको बोलते hidden hunger यह तुमारे boards और need दोनों के लिए important है this term is known as what hidden hunger word को याद रखने है एक बहुत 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 important चीज़ बता रहा हूँ कि what is hidden hunger कल को तुमसे कोई पूछ ले तो आपको यह word proper tips पर रटा होना चाहिए tips पर पर रटा होना चाहिए कि hidden hunger exactly क्या है तो इसको पूरा कैसे करें hidden hunger को यहाँ पर word यूज किया है bio fortification किसी भी crop के अंदर आप nutritional कोई चीज डालने for example आपने golden rice का नाम सुना है और बचों golden rice जो है ना concept को समझनेगे जो golden rice है एक simple rice है लेकिन vitamin A है किसी normal nutrition को देने के अलावा भी साथ में कुछ additional दे देना is called as bio fortification adding nutrient value to the normal food या को यह भी food है that is called as bio fortification that may be protein, that may be fat, that may be mineral, that may be vitamin anything तो adding nutritional value to normal food concept समझ गे, हाँ या ना, concept समझ पा रहे हो बचों, yes or no तो यह दो वर्ड आपको याद रखना, first word is called as hidden hunger first word is called as hidden hunger, second word is what, bio fortification दोनों में ही कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए, I think right, हाँ या ना, चलो अगली बात करते है हाँ जी, बिल्कु ठीक बात है कि objective क्या है, हाँ प्लांट ब्रीडिंग प्रोग्राम का especially objective क्या है, हम प्लांट ब्रीडिंग करते करते क्यों है, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है तो आपको protein का content बढ़ाना है आपको oil का content बढ़ाना है आपको vitamin का content बढ़ाना है micronutrient का content बढ़ाना है और mineral का भी content बढ़ाना है ये पांचों बाते तुम्हारे tips पर होनी शेए क्या-क्या we have to improve improve protein content in food वही अलग-अलग की possibilities होती है तो protein content और quality दोनों की बात है content and quality ये हमें improve करना है first thing second word आपको ये भी आज रखना है कि oil content और quality improve करना है oil भी हमारे improve जो भी membrane है और इन सब चीजों को improve करता है improve oil content and quality बात समझभारे है oil content and quality vitamin content बढ़ा सकते है mineral nutrients बढ़ा सकते है improve mineral content micronutrient content या फिर mineral का content इन सब content को improve करने के लिए लिखने को एक points में भी लिख सकते हैं बट NCIT में जो चीजें लिखें उसको हम point wise लिख लेंगे तो हमारी possibilities automatically बढ़ जाएगी हमारी possibilities automatically बढ़ जाएगी इन concept को भी आपको समझना होगा कि हम क्यों काम कर रहे हैं क्यों इस improvement को करवा रहे हैं मेरा बस एक काम है सिर्फ एक target है कि तुमको NCIT के हर point को बिल्कुल tips पर करवा दिया जाए उसके जितने भी previous year हैं वो भी करवा दिया जाए तो possibilities बन जाएगी आपकी बातें समझ में आ रही है बातें समझ में आ रही है येस और नो बातें समझ में आ रही है बचों चलो बहुत अच्छी अच्छी बात अगली बात करते हैं यहाँ पर अगली बात समझते हैं यहाँ पर आप लोग देख रहे हो एक hybrid विवेक है यह से नाम आपने शायद नहीं सुना होगा Atlas 66 आपके syllabus में इसलिए आपने नाम सुना होगा तो यह Atlas 66 है और देखरो कितने बड़े-बड़े जैसे गन्ने की खेत इतने बड़े-बड़े लंबे-लंबे तो यह कुछ varieties हैं जो आपको यहां समझानी 2000 में एक मेज की variety बनाई गई जिसके अंदर lycine और tryptofan यह दोनों ही जादा डाल दिये गए और उसमें उस protein content जादा वाले को हम क्या बोलते हैं आज Atlas 66 तो यह वर्ड याद रखने है In 2000 A hybrid मेज वराइटी Is added या created मेज वराइटी इस ग्रिएटी और उसके अंदर especially डाला क्या गया उसके अंदर जो amount था tryptofan और lycine का वो double था इतना जादा उसकी gene amount of tryptofan है ना tryptofan की बात कर ली और lycine है ना और दूसरा क्या इसका amount क्या था twice the amount twice the amount concept को समझेंगे तो amount जादा बढ़ गया और उस excess protein content वाले को हम लोग क्या बोलते हैं Atlas 66 ये Atlas 66 और इससे फाइदा क्या हुआ अब आदमी जब wheat खाएगा तो उसको protein का content automatically जादा मिल जाएगा एक चीज़ याद रखेंगे एक चीज़ और iron का content भी इसमें add किया गया iron fortification भी किया गया iron fortification fortification मैंने भी बता है bio fortification कोई nutrient availability को बच्चों increase कर देना उसमें क्या मेरी बाते समझ पा रहे हो क्या मेरी बाते समझ पा रहे हो बहुत अच्छे तो iron fortification भी किया गया वहाँ पर इस concept को आपको याद रखना है इस concept को आपको systematic form में समझना है याद रखना है पहली बात यह कहां नहीं आपको समझ में आ गई I think अगली बात यहाँ पर जो समझनी है एक छोड़ी सी बात कहां गया Indian Agriculture Research Institute I-A-R-I उन्होंने बहुत से ऐसे bio fortified food बनाए या fruits बनाए जैसे vitamin A enriched carrot, spinach और pumpkin बनाया क्या? कौन-कौन से like vitamin A rich क्या बनाया उन्होंने? carrot, spinach and pumpkin बनाया अब जो बच्चे इसको ध्यान से नहीं सुनते उनके साथ problem क्या होती है? जहां से सुनना which of the following is vitamin A enriched food formed by I-A-R-I और आपको answer जाएगा फिर आपको जाएगा यार इसको यह कहां लिखा हुए NCRT में? लिखा हुए है न NCRT में वही तो बता रहा हूँ वही तो कहानिया बता रहा हूँ second thing बात करें vitamin C rich, vitamin C enriched to bitter god क्या बोलते है उसको? bitter god को हिंदी में क्या बोलते है नो legg? हाँ जी बुच्शों bitter god को क्या बोलते हो तुम लोग? हाँ जी? हाँ तो इस बात को समझना बत रहा है, mustard हे, tomato हे, bitter god है यह चार बनाये थे उन लोगोंने हिंदी उन लोग देखने ना है ना तो बिटर गॉर्ड बत हुआ है ना बत हुआ के साथ साथ में क्या मस्टर्ड और टमाटो मस्टर्ड और टमाटो बाते समझ पारें यह चार है आपके पास ठीक है यह चार आपको याद रहें कुछ यह भी बनाया से जिसके अंदर आइरें ज्यादा था आइरें अंड कैल्शियू है ना आइरें एंड हां करेला अच्छा करेला हां बिल्कु ठीक करेला करेला ठीक है तो आइरें एंड कैल्शियू में स्पिनेच और बथुआ यह दोनों किसे बायो फोटिफाइड थे है ना स्पिनेच और बथुआ जो है ना स्पिनेच एंड बथुआ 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 वो साग होता है ना शायद बथुआ question यहाँ पर protein enriched में आपको जो आपका lab lab है और एक यह है कौन सी garden pea है और french pea है तो यहाँ पर आपको यह बात याद रखने होगे protein enriched है protein enriched protein enriched में यहाँ पर कौन कौन से है lab lab ठीक साथ साथ में आपको दो points और याद रखने है garden और french pea garden and french pea क्या मेरी बातें समझ पाए क्या मेरी बातें यहाँ पर समझ पा रहे हो तो यह कुछ examples तुम को यहाँ पर specially याद रखने हैं जो तुम्हारे कामके हैं और simple हैं और आसान भी है simple भी हैं और आसान भी है क्या इतनी बातें done हैं इतनी बाते मैं बच्चों मान लूँ है ना शलो तो यह points से जो आपको यहाँ पर याद रखने हैं आपको बात करनी है अब single cell protein और tissue culture दो टॉपिक और हैं छोटे-छोटे से इस chapter में जिसको आप systematic कर सकते हो single cell protein पढ़ा इसका मतलब क्या हुआ कि ऐसे unicellular ऐसे कौन unicellular organism ऐसे unicellular organism जो बहुत सा प्रोटीन बनाते हूं जो बहुत सा वाट प्रोटीन बनाते हूं उनके लिए word क्या use किया है single cell protein और जब भी हम SCP की बात करें single cell protein की बात करें और spirulina की बात ना करें तो ऐसा हो ही नहीं सकता तो हम सबसे पहली बात करेंगे किसकी इस spirulina की बात करेंगे देख रहा है यह आपर यह जो बाबा राम देव आजकल बेचते हैं और उस सारी शीज़ें होती है उसमें spirulina के डब्बे होते हैं आप उसको खाओ और आपके nutrition nutritional value बढ़ेगी तो यह एक alternate source है protein का है ना यह इस पारिलिना alternate source of protein है ना that is what is spirulina नाम याद रखने यह और इसको आप paste बना लो हरा हरा है ना और powder बना लो खालो कोई वो दिक्कत नहीं इन फैक्ट यो जो unicellular है जो unicellular organism है इतना protein बनाते हैं बात को समझना एक 200 kg की गाय है मान लो वो पूरे दिन में 200 gram protein बनाएगी बस उसका सारा दूद निकाल लो तब भी कितनी 200 kg काव प्रोड्यूज टू हंडड़ ग्राम ओफ प्रोटीन पर डे इतना और वहीं एक microorganism है उसका नाम क्या है methylophilus methylotropus है न यह थोड़ा सा और clear करूं एक मिनट इसका भी यह नहीं कि एक एक bacteria 200 gram बस कितना 200 gram मन थोड़ा सा ले लिया ओफ नाम क्या है इसका पूरा methylophilus methylotropus methylophilus methylotropus इमाजन करो यह कितना बनाता होगा पूरा दिन में 200 gram है बस इतना सा 25 ton protein एक हना जो है 200 gram इतना amount कितना produce कर सकता है 25 tons of protein concept को समझना है possibilities को बढ़ाना है और आप सब समझ जाओगे इस तरह से इस पर लगो थोड़ा से मेहनत करो थोड़ी सी spirulina है एक वर्ड यहाँ पर आपको याद रखना है क्या मेरी बातें समझ पा रहे हो यह मेरी बातें समझ पा रहे हो यह इस परलेला in fact market में भी बड़े इंट्रस्टिंग तरीके से मिलता देखो यह powder के form में मिल रहा है ऐसा सा होता है filamentous form में है na filamentous form में बहुत जादा इसके अंदर क्या होते हैं minerals होते हैं protein होते हैं fat होते हैं carbohydrate होते हैं और इस concept को समझना है कि they have ability to reduce environmental pollution as well क्यों वहां का सारा कूडा कच्रा खा जाएगा और अपने अंदर से protein निकालेगा कितना अच्छा है गंदगी खाए अच्छी चीज निकाले तो reduce environmental pollution environmental बात हैं समझ पार they reduce what environmental production possibilities को आपको ऐसे ही समझना होगा तब जाकर चीजें समझ में आते तब जाकर चीजें proper समझ में आते तो इस तरह कर यह दिखता है कौन ispirelina कौन ispirelina done चलो बच्चो तो यह बस दो चीजें आपसे पूछी थी single cell protein के form में अगली जो बात मुझे तुम्हें समझानी है that is called as tissue culture और lab में हम लोग क्या करते हैं conceptually समझेंगे tissue culture के बारे में कि होता क्या है तो एक concept को बहुत ध्यान से समझ लो एक plant है छोटा सा या plant छोड़ दो seed की बात करते हैं एक seed जमीन के अंदर है प्लिम्यूल निकला हाला कि radical भी निकले है और इसमें से कलको leaf निकले है जो भी है अच्छा इस बात को समझना अगर मैं इस प्लिम्यूल को है ना इस वाट प्लिम्यूल को कट करूं क्योंकि they have ability to divide into any cells इसका मतलब इसको क्या बोलेंगे टोटी पोटेंट सेल ऐसा आप बोल सकते हो या फिर जो भी जो भी आपको बोलना टोटी पोटेंट बोल दो और इसको मैं लाब में proper nutrition media इसको दे दूं बच्छों और यहां पर इसको ग्रो करूं तो यह अपने आप में एक नया प्लांट बन जाएगा अपने आप में एक नया प्लांट बन जाएगा कंसेप्ट को समझना अच्छे जो छोटा सा तुकड़ा है जहां से यह प्लांट ग्रो हुआ उस पार्ट को क्या बोलते है एक्स प्लांट और एक्स प्लांट डारेक्ल मास बन जाएगा, प्लांट का बट इसमें और जो आपके साइटो काइनिन है, इसके प्रॉपर रेशियो से, रूट और शूट डवलप होते हैं, बट इस अंडिफरेंशियेटेड मास इस नोन आज वाट क्यालस, इसो क्या बोलेंगे बच्चों, क्यालस तो टीशू कल्चर is also known as ex-plant culture, या फिर इस अंडिफर इस वाट को याद रखना है और इस बात को याद रखना है कि हमेशा टीशू कल्चर जो है, यह देख रहा हो लैब में ऐसे ग्रो करते हैं, देख रहा है छोटे-छोटे से plant हैं, उनको अंदर से pack कर दिया उसमें ताकि infection ना हो और इनको grow करने दिया, possibilities को इसी तरह से बनाते हैं, क्योंकि बहुत छोटे हैं, इसलिए they are self-sufficient की इसके अंदर survive कर सकें अपनी oxygen वगरा जो है वो कर सकें इतना nutrition इनके अंदर होता है अलग से इनको photosynthesis की जरुवत अभी directly नहीं पढ़ रही, बढ़ हाँ, धीरे-धीरे वो चीज़ें develop करेंगे, cotton slab लगाया या फिर उसको pack कर दिया, जब वो grow कर गए तब उनको directly हमने soil में लगाया इसे एक फाइदा भी होता है हम किसी भी तरह के disease resistant plant बना सकते है disease resistant plant बाते समझ पा रहे हैं, disease resistant plants बना सकते हैं यह plant दो बार लिख दिया बाते समझ पा रहे हैं, disease resistant plant बना सकते हैं concept को समझ रहे हैं एक, दूसरी शीज जिस plant से develop करते हैं मैंने उसके लिए word क्या उसकिया बच्छे x plant जिस part of plant से यह word आपको छोटे-छोटे से याद रखने ही होंगे इसके लाओं कोई option नहीं है और सबसे important चीज इस x-plant have एक बहुत interesting ability that is called as what? totipotency, उस word को क्या बोलते है बचो? totipotency, इस word को भी आपको याद रखना होगा ठीक है? इस word को क्या बचा आप बोला? totipotency है complete नया plant बनाने की leaf का एक टुकड़ा काड़ दो पूरा plant तो नहीं बनेगा but initial जो permule है they have ability to produce a complete new plant एक mature plant है इसमें से एक root cell लिया उसको culture किया उसके अंदर से जो divide form में बने उसको further हमने divide करवा लिया cotyledon बने, further plantlets बन गए तो यह repetition चलता है आप इस बात को समझो मेरे पास एक rare seed है मानलो मैं इसको Australia से लेकर आया और इस rare seed से एक से बनाया मैंने rare seed develop किया, इसमें से मैंने 4 तुकड़े कर लिया, 4 या 5 एक से बनाया मैंने, मानलो 2, 2 से बनाऊंगा 4, 4 से बनाऊंगा 8, 8 से बनाऊंगा 16, 16 से बनाऊंगा 32, 32 से बनाऊंगा 64, 64 से सीधे 128, 128 से 256, 5, 12 1028, बहुत से बनते जाएंगे तो आप देखो 32, 64 128 256 5, 12 1028, 1 यहाँ पर 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10 10 स्टेप्स में 10 दिनों में आप यूं समझ लो अगर एक प्लिम्यूल ग्रो करता है एक दिन में प्रपर तो 10 दिनों में आप 1000 प्लांट बना लोगे एक ही सीड से एक ही सिंगल सीड से 1000 प्लांट बना सकते हो सारे के सारे ही डिजीज फ्री हैं बच्छो वहाँ जाकर उसको develop करा लिया और possibilities change हो गई तो इस तरह से tissue culture actually work करता है इस तरह से proper tissue culture यहाँ पर work करता है और इस concept को भी आपको समझना होगा simple form में बहुत interesting यह जो पूरी possibilities चल रही ना इस तरह से lab में जो चीज़ें चलती है और यह यह तभी possible है जब उसके अंदर totipotency की ability बनेगे तभी possible है बचों जब उसके अंदर totipotency की ability proper बनेगी तब जाकर हम इसको क्या बोलते हैं तब जाकर इसको हम क्या बोलते हैं tissue culture अब कौन-कौन से ऐसे plant हैं जो इनके through बनाये जाते हैं कौन-कौन से plant है तो यह आपको नाम याद रखने हैं को tomato, banana, apple they are produced by tissue culture till now और भी बहुत से हैं tomato यह NCRT में है banana, apple are produced by tissue culture method produced by what? tissue culture method concept को समझेंगे और हमेशा जब भी tissue culture से बनाते हैं तो देख produce white वाइरस-free plant है ना वाइरस-free plant तो इस concept को आपको समझना होगा इस concept को भी आपको proper समझना होगा एक छोड़ा सा concept तुमको बताना चाहता हूँ that is called as the somatic hybridization that is called as what? somatic hybridization ये last concept है आज का somatic hybridization या इसी को आप यूँ बोल सकते हो कि एक single cell हमने isolate किया इसमें होता क्या है? कि मान लो मेरे पास tomato है tomato का cell है और यहाँ पर मेरे पास potato का cell है cell है बच्चा पूरा tomato नहीं उठालागा दोनों के protoplasm को हमने fuse करवा दिया with the help of a chemical है उसका नाम है polyethylene glycol क्या नाम है? polyethylene glycol concept को प्लीज समझेंगे सारे बच्चे इसकी वज़ा से इसकी बाहर की जो covering है वो हो जाएगी है ना? dissolve हो जाएगी और इसको हम आपस में fuse करवा कर एक नई variety बना लेंगे इसको बोलेंगे पोमैटो इसको क्या बोला बच्चो? पोमैटो पोमैटो इस तरह से आप इसको बोलते है क्या somatic hybrid है क्योंकि यहाँ पर gametes और उसकी जरुद नहीं पड़ी they are also known as somatic hybridization या इसका क्या नाम रख दिया? somatic hybrid somatic hybrid these are what? तो protoplasm लिया उसको fuse कराया फिर उससे एक hybrid चीज़े बना दी इस तरह से possibilities आपको यहाँ पर समझनी होंगी example में मैंने क्या बताया pomato और यह बंती किससे है polyethylene glycol से किससे बंती बच्चो? तो इसको आपस में fuse करा दिया इस तरह की चीज़ें आपको दिखती होंगे यह तो ऐसे imaginary चीज़ है कि सेब गेंदर संत्रा डाल दिया बट हाँ यह possible हो चुका है बट वो बहुत stable नहीं रहा problem क्या थी? बहुत ही ज़ादा stable नहीं रहा तो यह एक problem हुई थी उस ताइम ठीक है न? तो बस that's it for today चीज़ों को simple language में समझेंगे possibilities को बनाएंगे और कल से हम लोग microbes in human welfare proper systematic type से पढ़ने वाले हैं यह chapter कैसा लगा? जरूर बताना क्योंकि simplified form में NCRT है इस chapter में कुछ भी tough नहीं है कि अरे बहुत concept है genetics की तरह या फिर molecular biology की तरह बहुत concept है छोटे-छोटे से नाम है बच्चों उनके examples उनका basic funda समझ लो इससे ज़्यादा एक word नहीं है first thing दूसरा ये भी आपको समझना होगा important है कि उन नामों को याद अगर कर गए tabular form में तो possibilities वैसे ही बन जाएंगी तो मुझे याद है शायद आप लोगों को मैंने यहाँ पर बताया भी था है ना शायद मुझे याद है तो one sec one sec बच्चों है ना all examples मैंने यहाँ लिखवाये थे ना वो था या नहीं अभी नहीं है शायद हाँ yes तो जितने भी examples थे वो मैंने करवा दिया थे अगर आपको याद हो animal reading के सारे examples मैंने करवा दिया थे आप लोगों को yes or no सारे examples right और यहाँ पर यह plant वाले सारे यह animal वाले सारे example current swiss, sunandini, moat, apis indica, fresh water fish के examples, marine water, fish liver oil, vitamin A, सब कुछ करवा रखा एक बार सब कुछ एक बार मैंने बीच में करवाया भी था and यह examples आपको याद करने है especially कौन-कौन से नाम है है इंसेक्ट में wheat crop के कौन-कौन से नाम है यह भी आपको याद रखना है proper तरीके से है ना इस पारिलिना की यह बात आपको रट कर जानी है proper यह देख रहा पॉडर के फॉर्म में चीज़ें मिल रही है यह मैंने करवा रखा था यह वाले टेबल बहुत इंपॉर्टन थी इसकी फोर क्या है यहां पर fruit और shoot borers से resistant है और परवानी करांती yellow mosaic virus से resistant है जो की mutational breeding के form में बनाएगे यह चीज़ें लिखवाई थी मैंने proper है न मैं चाहता हूँ एक बार फिर इसी के साथ में याद कर लो हर चाप्टर को करने के बाद एक flow chart बनाया करो और उस flow chart से तुम्हारी possibilities बहुत अच्छी बन जाएंगी rice में IR10 है ताइचिंग native 1 है जया और रतना है ठीक mustard में पूसा स्वनिम पूसा गौरो यह दो नाम याद रखेंगे सिर्फ गौरो मत याद करो सिर्फ यह मत याद करो confuse मत करो एक जगा लिख दिया कली फ्लावर में पूसा सुब्रा पूसा स्नोबॉल के वन है ना ब्लैक रस्ट और करल ब्लाइट यह ब्लैक रॉट से resistant है काउ पी में पूसा कोमल है एक और फ्लाट बीन्स में पूसा सेम टू और थ्री है ना मैंने वहां टू लिखा हुआ है तो यह चीज़ें आपको याद होनी शगी यह चीज़ें आपको याद होनी शगी एडिशनली है ना तो यहाँ पर क्या टू एंड थ्री वर्ड को याद रखेंगे टू एंड थ्री ठीक है और जैसिट्स वगरा के फॉर्म में उसी के साथ में मूंग बीन्स में यलो मुजाइक वाइरस चिली में तुमको पूसा सदा बहार याद रखनी है साथ में सीपी में इस्ट का एक्जांपल तुमारे प तो यह सब कुछ सिंगल सेल प्रोटीन प्रोड्यूस कर सकते हैं और लास्ट में मैंने तुमको बताया पूमैटो अगर तुम इसके एक्जांपल्स धंक से याद कर रहे हो तो तुम्हारा काम अच्छा बनेगा अधरवाइस कन्फ्यूजन बढ़ती जाएंगी चीज़ों क उधर भी पढ़ोगे उधर भी पढ़ोगे तो हमेशा कन्फ्यूजर होगे तो ट्राइ करो इन चीज़ों को रट लो अच्छे से याद कर लो है ना और ये कुछ चीज़े मैंने आपको बताई देखिए कि नीट और उसमें दोनों में इंपॉर्टन है तो पॉस्बिलिटी तो कॉमबैट आप इसी टेस से एन रोल कर सकते हो प्लस या इकॉनिक में भी यही कोड यूज हो जाएगा इसमें तो तुमको 10% आफ भी मिल जाएगा तो बस पॉस्बिलिटीज को ऐसे बनाओ लगकर काम करो मेहनत करो जितनी जादा हाड़ वर्क कर सकते हो बनाते रहो और भाई